Hey friends, welcome to our channel IK CREATIVITY. आज हम बनाएंगे टेस्टी टेस्टी भरवां शिमला मिर्च। तो इसके लिए हमें चाहिए शिमला मिर्च। इसको हमने धो के काट के इसके बीजों को निकाल दिया है। और हमें चाहिए तीन प्याज बारीक कटे हुए, दो टमाटर और बॉईल किए हुए कुछ पोटैटोज़। तो लेट्स स्टार्ट। हमने रखी है एक कढ़ाई, इसमें हमने मस्टर्ड ऑयल डाला है। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे ज़ीरा, और जैसे ही ज़ीरा क्रैकल होगा हम इसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज। हमने प्याज को तब तक भूनना है जब तक कि ये लाइट ब्राउन या इनका कलर हल्का सा पिंकिश ना हो जाए। तो चलिए प्याज भूनते हैं। जैसे ही प्याज हल्के लाइट ब्राउन हो जाएंगे हम इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर को भी हमने बारीक बारीक काट लिया है। अब हम टमाटोज़ को भूनेंगे इसके साथ। जैसे ये हल्के से भुन जाएंगे इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च और हल्दी। आप इसमें ग्रीन चिलीज़ भी डाल सकते हो बारीक कटी हुई। तो अब हम टमाटोज़ को इसके साथ भूनेंगे जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाएं तब तक। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक के भूनेंगे, ढक के पकाएंगे ताकि टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाएं। अब देखते हैं, देखिए दो मिनट के बाद ही टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसको करछी के पिछले हिस्से से हम इसको थोड़ा सा मैश कर देंगे। देखिए अब इसमें डाल लेंगे पोटैटोज़ जिसको हमने मैश कर लिया है हाथों से बिल्कुल। चाहो तो आप मैशर से कर सकते हो, लेकिन मैंने हाथों से ही इनको अच्छी तरह से मैश कर लिया। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। देखिए इसको भूनेंगे थोड़ी देर, इसको चलाते रहेंगे ताकि पोटैटोज़ जो हैं ये नीचे ना लगें, क्योंकि ये बिल्कुल नीचे लग जाते हैं तो फिर इनका टेस्ट अच्छा नहीं आता, इसलिए इनको चलाते रहेंगे जब तक कि हमारे आलू अच्छे से भुन नहीं जाते।
अब हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करेंगे इसको। मिक्स करने के बाद हम इसको ढककर थोड़ा सा पकाएंगे। देखिए ये बिल्कुल अच्छे से एक डो जैसा रेडी हो गया है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम एक तरफ गैस पे ऑयल रख देंगे और दूसरी तरफ शिमला मिर्च में इस तरह से इसको चम्मच की सहायता से भरेंगे। और भरने के बाद जैसे ही ऑयल गर्म होगा, इस इसको ऐसे रख देंगे। बिल्कुल आराम से रखना है क्योंकि ऑयल बहुत ही गर्म है। धीरे धीरे से सारी रख देंगे। अब इसको उलट पर पलट करके हम अच्छे से वो करेंगे। और ये मैंने निकाल ली है। देखिए कितनी बनी है। Thank you for watching.